यूपी में एक्शन में सीएम योगी, ताबड़तोड़ हो रहे Encounter, गरज रहा बाबा का बुलडोजर। यूपी में इकसठ पुलिसकर्मी सस्पेंड। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 का रिजल्ट आने के बाद सीएम योगी की हालत उस जख्मी शेर सी है जो जख्मों के साथ दिलो दिमाग से अपने शिकार को मार गिराने की रणनीति बनाता है और हर वो पहलू पर ध्यान देता है जिसमें उसे पहले हार मिली हो और सही मौका आने पर शेर शिकार को ढेर कर देता है। लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आए एक हफ्ते के करीब हो गया है, जिसे एक हफ्ते में यूपी में काफी कुछ देखने को मिला। Encounter से लेकर बुलडोजर एक्शन तेज हो गए हैं। तो आज यूपी में हो रहे योगी एक्शन की बात करते हैं। देश में तीसरी बार NDA की सरकार बन गई। पीएम मोदी के साथ साथ सभी मंत्रियों ने शपथ भी ले ली, लेकिन लोकसभा चुनाव के रिजल्ट ने सबसे ज्यादा टेंशन BJP की यूपी में बढ़ाई, जहां लोकसभा चुनाव में सपा को सबसे ज्यादा सैंतीस सीटें मिली। देश के सबसे बड़े सूबे में BJP को पिछली बार के आम चुनाव की तुलना में उनतीस सीटों का नुकसान हुआ, जो यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए बहुत बड़ी खतरे की घंटी है, जिसको सीएम योगी ने अच्छे से भांप लिया है। सीएम योगी कुर्सी पर काबिज रहने के लिए एक्शन मोड में आ गए हैं। तभी तो अड़तालीस घंटे के अंदर यूपी में पांच बड़े एक्शन देखने को मिले। पहला, वैकेंसी भरने पर जोर, दूसरा, ताबड़तोड़ Encounter, तीसरा, लापरवाह पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई, चौथा, बिजली कटौती रोकना, पांचवा और आखिरी, अयोध्या में रुके हुए कामों पर तेजी। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव 2024 के रिजल्ट जारी होने के बाद योगी आदित्यनाथ एक्शन में दिखे। UP Police का एक्शन भी जबरदस्त तरीके से चल रहा है। चार जून को लोकसभा चुनाव का रिजल्ट जारी हुआ। सीएम योगी आदित्यनाथ ने लोकसभा चुनाव के लिए लागू आदर्श आचार संहिता हटने के बाद तमाम विभागों को कामकाज में तेजी लाने का आदेश दे दिया। इसका असर भी देखने को मिला है। आदर्श आचार संहिता हटने के बाद UP Police ने Encounter के जरिए अपराधियों की धरपकड़ शुरू कर दी है। ऑपरेशन क्लीन के तहत इनामी अपराधियों को पकड़ने की कार्रवाई हो रही है। इस क्रम में UP Police ने पिछले चार दिनों में अट्ठारह से ज्यादा Encounter किए हैं। इन Encounter में दो अपराधियों की जान जा चुकी है, वहीं चौदह अपराधी घायल हुए हैं। उनका इलाज अस्पताल में चल रहा है। पांच जून को पुलिस ने जौनपुर में एक लाख रुपए के इनामी बदमाश प्रिंस सिंह को मार गिराया।
प्रिंस पर हत्या, लूट और डकैती के सैंतीस मुकदमे दर्ज हैं। 6 जून को मुजफ्फरनगर में 2 लाख का इनामी बदमाश नीलेश राय पुलिस Encounter में ढेर हो गया। मुठभेड़ में उसके सीने में गोली लगी और इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। वहीं लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजों के बाद लापरवाही और भ्रष्टाचार करने वाले पुलिसकर्मियों पर बड़ा एक्शन लिया जा रहा है। आंकड़ों के मुताबिक इकसठ पुलिसकर्मी सस्पेंड और लाइन हाजिर किए गए। डीजीपी मुख्यालय के निर्देश पर विभिन्न जिलों के कुल इकसठ पुलिसकर्मी या तो निलंबित किए गए या फिर उन्हें लाइन हाजिर किया गया है, जहां हापुड़ से एक निरीक्षक 10 दरोगा के साथ 33 पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर किया गया। सभी पर ड्यूटी में लापरवाही बरतने का आरोप है। Kanpur से रेप, वसूली और घूसखोरी में फंसे 4 दरोगा और 3 सिपाही सस्पेंड किए गए। गाजियाबाद से कानून व्यवस्था में लापरवाही पर एक थाना अध्यक्ष सस्पेंड और 11 सब इंस्पेक्टर लाइन हाजिर हुए। जालौन से चुनाव में लापरवाही बरतने पर चुरखी थाना अध्यक्ष दरोगा और 4 सिपाही सस्पेंड किए गए। गोरखपुर से काम में लापरवाही बरतने पर पिपराइच थाना प्रभारी लाइन हाजिर हुए। वहीं सस्पेंशन के साथ ही विभाग में प्रोन्नति के आदेश भी जारी किए गए हैं। पुलिस विभाग ने तिरपन अपर पुलिस अधीक्षक एएसपी को वरिष्ठ वेतनमान में प्रोन्नति का आदेश जारी किया है। वहीं डीजीपी मुख्यालय ने 643 हेड कांस्टेबल को सब इंस्पेक्टर पद पर प्रमोशन करने का आदेश जारी किया है। ये दोनों प्रमोशन आदेश आदर्श आचार संहिता के कारण जारी नहीं हो पा रहे थे। साथ ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने 6 जून को सभी अपर मुख्य सचिव और प्रमुख सचिव स्तर के अधिकारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में पूरा जोर सरकारी विभागों में खाली पदों को भरने पर दिया गया। सीएम ने अफसरों से कहा कि नियुक्ति प्रक्रिया में सरलता के लिए ऑनलाइन आवेदन की व्यवस्था लागू की जाए, उसका उपयोग करें। साथ ही भाजपा के परफॉर्मेंस से नाखुश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंत्रियों से कहा था कि वो वीआईपी कल्चर छोड़कर जनता के बीच जाएं। मंत्री हो या अन्य जनप्रतिनिधि, सभी को वीआईपी कल्चर से परहेज करना होगा। हमारी कोई भी गतिविधि ऐसी ना हो जो वीआईपी संस्कृति को प्रदर्शित करती हो। इसके लिए सभी को सतर्क और सावधान रहना होगा। जनता के बीच संवाद, समन्वय और संवेदनशीलता की नीति अपनाते हुए उनकी समस्याओं के समाधान की जरूरत है। लोकसभा चुनाव खत्म होने के 48 घंटे के भीतर ही योगी ने सरकार के कामकाज को ट्रैक पर लाने की कवायद शुरू की थी। गुरुवार को उन्होंने पहले जनता दर्शन में लोगों की समस्याएं सुनी और उसके बाद सभी विभागों के प्रमुख सचिवों के साथ बैठक कर योजनाओं, विकास कार्यक्रमों की समीक्षा की। आला अफसरों से उन्होंने साफ कहा कि विभाग से जुड़ी हर एक व्यवस्था, हर एक परियोजना, हर मामले की जवाबदेही आपकी है। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने बैठक में बिजली कटौती रोकने के आदेश भी दिए और कहा कि तेज गर्मी, लू का मौसम चल रहा है, ऐसे में पूरे प्रदेश में गांव हो या शहर, कहीं भी अनावश्यक बिजली कटौती नहीं होनी चाहिए। बिजली तभी कटे जब बहुत जरूरी हो। ट्रांसफार्मर जलने, तार गिरने, ट्रिपिंग जैसे समस्याओं का बिना विलंब निस्तारण किया जाए। अधिकारी फोन अटेंड करे, कहीं भी विवाद की स्थिति ना बन पाए। यदि ऐसा हो तो वरिष्ठ अधिकारी तत्काल स्वयं मौके पर पहुंचे। वहीं रामनगरी अयोध्या में BJP की करारी हार से देश में खलबली है। 500 वर्षों के संघर्ष को जिसने सुखद परिणाम में बदला, अयोध्या में नया इतिहास रचा, वही BJP अयोध्या के साथ अयोध्या मंडल की कई सीटों में हार गई। अयोध्या में भाजपा प्रत्याशी को मिली शिकस्त को लेकर संत समाज और भाजपा समर्थन दुखी है। वहीं दूसरी ओर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। बता दें, उत्तर प्रदेश में योगी सरकार आने के बाद अयोध्या प्राथमिकता में रही। केंद्र और प्रदेश सरकार ने करोड़ों रुपए की योजनाओं से यहाँ की तस्वीर को बदल दिया। इसके बावजूद लोगों में नाराजगी भर गई, जिसे अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उनके मंत्रियों ने भांप लिया है, जिसके चलते सीएम योगी ने कमर कस ली है और सीएम योगी ने अयोध्या में रहे बचे काम करने के साथ साथ जहां पर कमी रही उस पर काम करने के अधिकारियों को निर्देश दे दिए हैं। इन पांच फैसलों के साथ साथ कई सारी और भी कार्रवाई यूपी के मैदान में देखने को मिल रही है, जहां लोकसभा चुनाव संपन्न होते ही योगी सरकार का बुलडोजर दौड़ने लगा। सोमवार को राजधानी के अकबर नगर में बड़ी संख्या में पक्के निर्माण तोड़े गए। यहां तकरीबन 1200 मकान चिन्हित किए गए, जिन्हें हटाने की प्रक्रिया सुबह सात बजे से शुरू कर दी गई। कुकरैली नदी के किनारे अवैध रूप से बने घरों को बुलडोजर और पोकलैंड मशीन से जमींदोज किया गया। अतिक्रमण हटाओ अभियान के दौरान पल पल की निगरानी के लिए सड़क और गलियों में 35 सीसीटीवी कैमरे लगाए गए। इसके साथ ड्रोन कैमरों से भी निगरानी की जा रही थी। मौके पर 10 बुलडोजर और 6 पोकलैंड मशीन से अतिक्रमण को हटाया गया। मौके पर कानून व्यवस्था ना बिगड़ पाए, इसीलिए पीएसी की 8 कंपनियों को तैनात किया गया। इलाके की मेन रोड पर बैरिकेडिंग कर दी गई। आपको बता दें कि अकबरनगर में रहने वाले लोगों को सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से भी राहत नहीं मिली है। इसके पहले कमर्शियल कब्जे पर कार्रवाई की गई। करीब 90 दिन बाद यहां फिर से दोबारा एक्शन हुआ है, बुलडोजर एक्शन हुआ है। सोमवार की सुबह सुबह कई बुलडोजर और पुलिस फोर्स के साथ लखनऊ विकास प्राधिकरण की टीम पहुंची और अवैध अतिक्रमण को गिरा दिया गया। इन सब एक्शन के साथ योगी सरकार सिंगल यूज प्लास्टिक और स्ट्रीट डॉग की समस्या पर भी जोर दे रही है। सीएम योगी ने बैठक में सिंगल यूज प्लास्टिक और स्ट्रीट डॉग पर कहा कि सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध को कड़ाई से लागू करें, सेफ सिटी परियोजना से जुड़े कार्यों को समय से पूरा करें, नगरों में कहीं भी पेयजल का संकट ना हो पाए, स्ट्रीट डॉग की समस्या का भी स्थायी समाधान तलाशें। तो देखा आपने किस तरह सीएम योगी एक्शन मोड में है और राज्य में एक के बाद एक एक्शन हो रहे हैं, कार्रवाई हो रही है। योगी हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान निकालने के लिए कवायद में जुटे हुए हैं, जिससे कि आने वाले समय में कोई दिक्कत ना हो। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।